सिर्फ एक चम्मच इस दिव्य चीज़ का सेवन कर लो, सभी प्रकार के दर्दों का सत्यानाश कर देगा यह नुस्खा। नमस्कार दोस्तों, अगर आपको घुटनों और जोड़ों में तेज दर्द बना रहता है, घुटनों और जोड़ों में दर्द के साथ साथ सूजन बनी रहती है, घुटने और जोड़ों का कार्टिलेज घिस गया है, कट कट की आवाज़ आती है, कमर में तेज दर्द होता है, साइटिका पेन हो गया है, नस दब गई है, नसें ब्लॉकेज हो गई हैं, हाथ और पैरों में हमेशा शून्यपन रहता है, तो इन सभी समस्याओं में बहुत ही ज़बरदस्त काम करता है यह आयुर्वेदिक नुस्खा। इस दिव्य चीज़ को कैसे बनाना है, इसे बना करके कैसे उपयोग करना है, ये सारी प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो देखिए दोस्तों, इस दिव्य नुस्खे को बनाने के लिए आपको 10 तरह की मेडिसिन लेनी है, जिसमें से पहली औषधि है सुरंजान मीठी, दूसरी औषधि है सुरंजान कड़वी, तीसरी औषधि है हर श्रृंगार का छिलका, चौथी औषधि है विजयसार लकड़ी और सौंठ, असगंध नागौरी, शतावरी पीली, पीपल छाल, लहसुन और मेथी। अब इसकी पहचान और इनकी मात्रा भी समझ लेते हैं। तो देखिए व्यूअर्स, ये है सुरंजान मीठी, आपको लेना है 100 ग्राम सुरंजान मीठी। यह है सुरंजान कड़वी, आपको लेना है 100 ग्राम सुरंजान कड़वी। यह है हर श्रृंगार छिलका, आपको लेना है 200 ग्राम हर श्रृंगार छिलका। यह है विजयसार लकड़ी, आपको लेना है 100 ग्राम विजयसार लकड़ी। यह सौंठ, आपको लेना है 150 ग्राम सौंठ। यह है असगंध नागौरी, आपको लेना है 100 ग्राम असगंध नागौरी। यह है शतावरी पीली, आपको लेना है 100 ग्राम शतावरी पीली। यह पीपल छाल, आपको लेना है 100 ग्राम पीपल छाल। यह लहसुन, आपको लेना है 100 ग्राम लहसुन की कलियां। यह मेथी, आपको लेना है 150 ग्राम मेथी। अब देखिए दोस्तों, आयुर्वेदिक नुस्खा बनाने के लिए वीडियो में बताई गई सभी जड़ी बूटियाँ उचित मात्रा में ले लीजिए और इनको अच्छे से साफ़ सुथरा कर लीजिएगा ताकि इसमें धूल मिट्टी ना रहे। फिर इस बात का विशेष ध्यान रखें कि सभी जड़ी बूटियाँ एकदम ए वन क्वालिटी की हों और एकदम असली हो, इस बात का विशेष ध्यान रखें। फिर सभी जड़ी बूटियाँ बताए हुए अनुसार ले लीजिए। लेकर के आपको इन जड़ी बूटियों को एक खरल मूसल में डाल देना है और अच्छे से कूटना है। खरल मूसल में डाल करके इन्हें अच्छे से कूटना ताकि ये जौकूट हो जाए। फिर इस जौकूट किए हुए चूरन को एक बर्तन में निकालिए और इस चूरन के पाँच से छः गुना तक इसमें पानी डालिए और पानी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा और 12 घंटे तक फूलने के लिए रख दीजिए। 12 घंटे बाद इसे सिंपली आग पर चढ़ा करके और धीमी गति से पकाइए।
इसको इतना पकाइए कि यह पकते पकते एक चौथाई पानी बचे। फिर आप इसे एक कपड़े में डालेंगे, बर्तन लगा करके कपड़ा में डाल दीजिएगा और पोटली बना करके अच्छे से गुनगुना मसल के इसका रस निकालिए। इस रस को दोबारा से आप चढ़ाइए किसी बर्तन में डालकर और पकाइए। इसका घनसत्व तैयार कीजिएगा। जब ये गाढ़ा गाढ़ा हो जाए तो इसे एक बर्तन में निकाल करके और इसे सिंपली आप सुखाइए। इसे छाया में रखेंगे तो पाँच से छः दिन में आराम से ये सूख जाएगा और जब ये सूख करके अच्छे से दुरुस्त हो जाए तो सिलबट्टे में डाल करके महीन सी महीन पीसिए और पीस करके एक चूरन तैयार करिएगा। यह घन सत्व का चूरन कहलाता है। अब इसे एक डिब्बे में पैक करके रखिए, ज़रूरत पड़ने पर यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, जिस किसी भाई को दर्द की समस्या है, सूजन की समस्या है, वह ज़्यादा तला भुना ना खाएँ, ज़्यादा वातांश बढ़ाने वाला चीज़ ना खाएँ, जो बात को कुपित करता है, ऐसी चीज़ों से परहेज करें और साथ ही साथ इस दिव्य चीज़ का सेवन करें। तो अगर आप परहेज के साथ इस चीज़ का सेवन करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इसके सेवन कैसे करना है, आइए समझ लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको इस दिव्य चीज़ को, ये जो घनसत्व का चूरन है ना, इसको दिन में दो बार सेवन करना है। आपको सुबह खाना खाने के एक घंटे बाद एक चम्मच या आधी चम्मच आपको लेना है, दो से तीन ग्राम, और पानी सेवन करना है। पानी हल्का गुनगुना होना चाहिए और ऐसा ही आपको शाम को करना है। शाम को भी आपको आधी चम्मच या दो से तीन ग्राम तक इसे सेवन करना, ऊपर से गुनगुने जल का सेवन करें। सभी दर्द में और सभी प्रकार की सूजन में रामबाण काम करता है। धन्यवाद।